हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल stock experts में। जैसा कि आप सब जानते हैं, हम स्टॉक मार्केट से रिलेटेड वीडियोस लाते रहते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रिलायंस पावर के Q1 के रिजल्ट के बारे में। कल ही इनका Q1 का रिजल्ट आया है तो उसी को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक करें। ये कंपनी को लेके आपको क्या लगता है कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। एंड अगर आप हमारे चैनल पे नए होंगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें एंड बेल आइकन दबा दें ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट मिलते रहे। एंड आप ये वीडियोस को अपने फ्रेंड्स को भी ज़रूर शेयर करें। तो आइए अब हम वीडियो से स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, आज के दिन रिलायंस पावर पे अगर आप देखेंगे तो 4.55% से गिरावट देखने को मिल रही है एंड इसका करंट प्राइस है इलेवन रुपीज़ फिफ्टी फाइव पैसा। एंड अगर आप पिछले पाँच दिन से देखें तो इसमें हमें गिरावट ही देखने को मिल रही है, बट अगर हम लास्ट के छः महीनों का चार्ट देखें तो इसने करीब टू हंड्रेड एंड सिक्सटी परसेंट का रिटर्न दिया है। ये भी इसलिए बिकॉज कुछ दिनों पहले एक न्यूज़ आई थी कि जो हमारे अनिल अंबानी जी है रिलायंस पावर के मालिक, उन्होंने डिसीजन लिया था कि वो अपनी जो कंपनी है उसको वापस सुधारेंगे, इसमें अपनी प्रमोटर होल्डिंग वगैरह बढ़ाएंगे एंड जो ज़्यादा लॉस मेकिंग कंपनीज हैं उनको ये सेल आउट करेंगे एंड इनके जो मेन बिजनेसेस है जैसे Reliance infrastructure and Reliance power, सिर्फ ये उसी पे फोकस करेंगे एंड उसे वापस से ये सुधारने की कोशिश करेंगे। एंड अगर पिछले क्वार्टर में भी देखें तो इन्हें काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ था। एंड अगर इस क्वार्टर की हम बात करें तो आइए हम आपको लेके जाते हैं इनके Q1 के रिजल्ट पे। जैसा कि आप सब स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, इनको जून क्वार्टर में 12 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। इनका जो रेवेन्यू था, सेल्स था, वो था 2014 करोड़ का। इनका टोटल एक्सपेंस था 1099 करोड़ का। इनका अदर इनकम से 49 करोड़ आया था। इंटरेस्ट एंड डेप्रिसिएशन के बाद इनका प्रॉफिट बिफोर टैक्स था 91% का एंड इनका जो प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट 12 करोड़ का है। ये पिछले क्वार्टर से कम हुआ है। लास्ट अगर हम देखें तो इनको सितंबर क्वार्टर से प्रॉफिट में इनके रिजल्ट देखने मिल रहे हैं। सितंबर क्वार्टर में इनको 2020 के सितंबर क्वार्टर में इनको 106 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। दिसंबर क्वार्टर में 52 करोड़ का, मार्च क्वार्टर में 73 करोड़ का एंड जून क्वार्टर में इनको 12 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। इससे ये देखने मिल रहा है कि हाँ, इनकी बैलेंस शीट में अगर क्वार्टरली रिजल्ट तो प्रॉफिट में आ रहे हैं। और अगर हम आपको इनके बैलेंस शीट में लेके आते हैं तो इनका जो शेयर कैपिटल है 2805 करोड़ का, इनके रिजर्व्स इनके पास है 9441 करोड़ का, जो कि अच्छी बात है कि कंपनी के पास रिजर्व्स है। बट इनकी बोरोइंग जो है 20,625 करोड़ की है। अगर पहले देखें तो पहले इनके पास 28,804 करोड़ की बोरोइंग थी, जो कि 8,000 करोड़ से कम की है। इन्होंने इनकी कंपनी पे जो डेट था वो ईयर ऑन ईयर अब रिड्यूस कर रहे हैं। जैसा कि इन्होंने अनिल अंबानी ने जैसा कि अपने इंटरव्यू में भी बोला था, इनके पास फिक्स्ड एसेट है 37 करोड़ के आसपास के। उसके बाद इन, इन्होंने इन्वेस्टमेंट भी इनके पास है।
तो कंपनी के पास एसेट्स भी बहुत हैं और अगर आप इनके शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो प्रमोटर के पास करीब 9.06 परसेंट के शेयर्स हैं, एफआईआई के पास 1.78 परसेंट के शेयर्स है, डीआई के पास 4.26 परसेंट के शेयर हैं एंड बाकी 84.9 परसेंट के शेयर पब्लिक के पास है। बट जैसे कि अनिल अंबानी जी ने बोला है कि फ्यूचर में ये अपने स्टेक भी बढ़ाएंगे इन कंपनीज में, प्रमोटर्स होल्डिंग बढ़ाएंगे। एंड कंपनी पे अगर आप देखें तो प्लेज शेयर्स भी है, इनके 17% शेयर जो है 17.91% के आसपास के शेयर्स प्लेज्ड है। बट जैसे कि आप देख रहे होंगे कि कंपनी के बैलेंस शीट में अगर आप देखें तो सुधार आ रहा है धीरे धीरे एंड इसकी वजह से ही आपने पिछले कुछ दिनों में देखा कि इसकी प्राइस करीब तीन रुपए के आसपास से बढ़ के काफ़ी ऊपर गई थी। अब थोड़ा गिरावट देखने को मिला कि ग्यारह रुपए के आसपास अभी प्राइस इसकी चल रही है। एंड अगर इनके फ्यूचर्स की हम बात करें, फ्यूचर्स की बात करने से पहले आइए मैं, मैं आपको बता देता हूँ कि इनका जो बुक वैल्यू है वो है थर्टी सिक्स रुपीज़ का। मार्केट कैपिटलाइजेशन इस कंपनी की है 4114 करोड़ की। इनका फेस वैल्यू दस रुपये है, ये कंपनी डिविडेंड बिल्कुल देती नहीं है। एंड अगर फ्यूचर की बात करें तो जो अभी की गवर्नमेंट है ये पावर सेक्टर पे बहुत ज़्यादा ध्यान दे रही है, तो कंपनी के लिए अपॉर्चुनिटीज़ बहुत है। एंड जैसे कि ये सुधार भी दिखा रही है इनके बिजनेस में, तो फ्यूचर में अगर ऐसे ही चलते रहता रहेगा तो हमें इनके स्टॉक प्राइस में भी बहुत सुधार देखने को मिल सकता है। बट अगर आप देखें तो ये कंपनी रिस्की है, रिस्की नहीं बहुत ज़्यादा रिस्की है, बिकॉज इस पे डेट अभी भी बहुत ज़्यादा है। तो अगर आप इस पे इन्वेस्ट भी करने का सोचे हैं तो एक छोटा अमाउंट इन्वेस्ट कीजिए जिससे अगर डूबे तो आपको फर्क ना हो। एंड अगर फ्यूचर में जैसे जैसे कंपनी सुधरते जा रही है आप उस पर अपना इन्वेस्टमेंट भी बढ़ा सकते हैं। बट अभी के लिए अगर आप ये देखें तो इस कंपनी में रिस्क है, बट रिटर्न्स के चांसेस भी हैं। बट अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो आप खुद से एक बार सोच के अपना डिसीजन फिर लीजिए, आप हमारे सजेशंस पे ना जाइए। अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो एक बार खुद से एनालिसिस कीजिए एंड उसके बाद डिसाइड करिए, बिकॉज स्टॉक मार्केट आप जानते हैं रिस्की होता है एंड पूरा डिपेंड करता है कंपनी की परफॉर्मेंस पे एंड न्यूज़ पे क्या आ रही है कंपनी को लेके। अगर फ्यूचर में कंपनी अच्छा परफॉर्म करती है तो ये स्टॉक और बढ़ेगा, और अगर ये फ्यूचर में कंपनी में इसकी परफॉर्मेंस गिरते जाती है तो इसका स्टॉक प्राइस भी गिरते आएगा। तो इसीलिए आप एक बार एनालिसिस ज़रूर कीजिए। एंड हमें आपको इनके Q1 के रिजल्ट से रिगार्डिंग बताना था, तो ये कंपनी ने Q1 में 12 करोड़ का प्रॉफिट दिखाया है, जो कि पहले के प्रॉफिट के हिसाब से तो काफ़ी कम है, बट हाँ कंपनी ने लॉस नहीं किया, यही बात हम बोल सकते हैं। आज के दिन अगर इसका प्राइस की गिरावट देखें तो जैसे कि आप देख पा रहे हो कल और आज दो दिन में मार्केट क्रैश ही हुआ है, उसी वजह से लगभग सारे शेयर्स में हमें गिरावट ही देखने को मिली है, उसीलिए इसके प्राइस में भी हमें गिरावट देखने को मिला है। ये वीडियो में हमें आपसे यही सब बताना था। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो इसे लाइक ज़रूर करें, कमेंट करके बताएं कि आपको क्या लगता है इस कंपनी के बारे में, और ये वीडियो अपने फ्रेंड्स को भी शेयर ज़रूर करें। इसी के साथ हम वीडियो समाप्त करना चाहेंगे। धन्यवाद।